हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आज के क्लास में। और मैं Dhananjay sir, Dream Classes math faculty, आपके लिए आब्यूह में बहुत ही प्रमुख और वीवीआई दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय प्रश्न लेकर हाजिर हुए हैं आज के क्लास में, ठीक है। और ये हमारा लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चन जो है आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही वीवीआई है, ओके ना। तो चलिए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं और बेहद ही खतरनाक प्रश्न से, है ना, बेहद ही खतरनाक प्रश्न से शुरू करते हैं बच्चों। और ये देखिए हमारा जो है दिया हुआ है f x is equal to cos x minus sine x zero sine x cos x zero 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 one का, तो कहता है कि सिद्ध कीजिए कि f x into f y is equal to f of x plus y. तो क्या है ना बच्चों कि सबसे पहले हम जानते हैं कि एक्स और वाई और जेड जो होता है ये वेरिएबल होता है, ओके ना। तो चलिए नाउ we start, हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। जब एफ एक्स दिया हुआ है तो यहाँ पे एफ वाई है ना, एफ एक्स दिया हुआ है तो यहाँ पे हम एफ वाई है ना, हम क्या करेंगे f y is equal to यहाँ पे लेंगे हम कॉस एक्स, सॉरी कॉस यहाँ पे वाई होगा, है ना, यहाँ पे क्या होगा कॉस वाई होगा, फिर माइनस साइन वाई होगा, फिर जीरो होगा, फिर यहाँ पे साइन एक्स होगा, फिर हमारा कॉस एक्स होगा, जीरो होगा और जीरो जीरो और ये वन होगा बच्चों, ठीक है। फिर उसके बाद में है यदि हम आ, यहाँ पे x प्लस वाई से इसे रिप्लेस करें तो यहाँ पे हमारा होगा कॉस एक्स प्लस वाई और ये माइनस होगा साइन एक्स प्लस वाई और ये हो गया जीरो, और यहाँ पे होगा साइन एक्स प्लस वाई और ये होगा कॉस एक्स प्लस वाई और ये हो गया जीरो और यहाँ जीरो जीरो और ये वन होगा बच्चों, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, चूंकि हमें जरूरत थी क्या कि एफ एक्स एफ वाई और f of x plus y, उसके बाद हम बायां पक्ष से चलेंगे और दायां पक्ष को, दायां पक्ष को साबित कर देंगे, ओके ना। तो चलिए now we start calculation L H S, है ना। हम लोग एल एच एस से पहले चलते हैं, ठीक है। पहले क्या है ना, हम लोग एल एच एस से चलते हैं और तथ्यों को समझते हैं कि हमारा एल एच एस में क्या है, ओके ना। चलिए एल एच एस में है एफ एक्स और into f y, f x into f y. तो यहाँ पे क्या करेंगे हम ना, पहले एफ एक्स का वैल्यू रखेंगे कॉस एक्स, फिर होगा माइनस साइन एक्स, फिर जीरो, और यहाँ हो गया साइन एक्स, फिर हो गया कॉस एक्स और ये जीरो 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 और ये वन, और यहाँ पे इन टू, फिर हम एफ वाई का मान रखेंगे बच्चों, ये हो गया Cos y minus sine y और ये हो गया ज़ीरो, और यहाँ पे हो गया साइन वाई, ये हो गया कॉस वाई ज़ीरो और ज़ीरो ज़ीरो और ये वन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा थ्री इज टू थ्री कोटि का आव्यूह है, तो इसे अब हम गुना करेंगे, है ना। इसे क्या करेंगे, गुना करेंगे। देखिए सबसे पहले आव्यूह देंगे, पहला रो और ये पहला पंक्ति और पहला स्तंभ, तो ये हो जाएगा कॉस एक्स और इंटू कॉस वाई और माइनस हो जाएगा साइन एक्स और इंटू साइन वाई, और इसके बाद सभी पद जो है जीरो से से गुना कीजिएगा तो जीरो, जीरो से गुना कीजिएगा जीरो। फिर क्या है कि दूसरा रो और पहला स्तंभ, है ना, तो यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा साइन एक्स और इंटू कॉस वाई और plus cos x into sine y, और फिर जीरो गुने जीरो जीरो हो जाएगा। फिर जीरो से गुना कीजिएगा तो जीरो, फिर इस जीरो से इसको गुना कीजिएगा जीरो, फिर ये यानी कि पूरा पार्ट जीरो हो जाएगा, ठीक है। यानी कि अब हमारा जो है पहला स्तंभ का काम जो है खत्म हो गया बच्चों, है ना। पहला, अब हम दूसरे स्तंभ पर देखते हैं, तो फिर से पहला पंक्ति और ये दूसरा स्तंभ, तो ये देखिए क्या हो जाएगा हमारा कॉस एक्स और माइनस कॉस एक्स और इंटू साइन वाई, है ना, कॉस एक्स और यहाँ पे होगा हमारा into sine y, sine y और यहाँ पे हो जाएगा हमारा माइनस साइन एक्स और इंटू कॉस वाई। फिर हम दूसरा पंक्ति और दूसरे स्तंभ से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस साइन एक्स और इंटू साइन वाई और प्लस हो जाएगा कॉस एक्स और कॉस एक्स और इंटू हो जाएगा सॉरी कॉस एक्स, हाँ कॉस एक्स और इंटू कॉस वाई हो जाएगा, ठीक है। अब हम तीसरा पंक्ति दूसरा स्तंभ करेंगे तो ये हमारा ज़ीरो होगा, ठीक है, और फिर यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो और ये वन आएगा जी, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए आ, ये जो है ना कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला रखता है, ये जो है साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला रखता है, यानी फर्दर यदि हमें कैलकुलेशन किया जाए, ठीक है, तो ये हमारा कॉस एक्स प्लस वाई देगा और ये हमारा साइन एक्स प्लस वाई देगा और ये ज़ीरो हो गया। यहाँ से माइनस कॉमन कर लीजिए, यहाँ से माइनस कॉमन कर लीजिए तो minus sine x plus y होगा और ये हमारा कॉस एक्स प्लस वाई होगा और ये ज़ीरो होगा और ये ज़ीरो ज़ीरो और ये वन होगा बच्चों। तो देख लीजिए ये पार्ट जो है इसके बराबर है, यानी कि यहाँ पे ये जो होगा f of x plus y के बराबर हो जाएगा और यही हमारा क्या हो गया, साबित हो गया बच्चों, यही हमारा क्या हो गया, साबित हो गया, ठीक है। तो देखिए हर एक पहलू को देखते हुए हमें काम करना है, बड़ा ही बेहतरीन सवाल है और ये BOARD EXAM में है जो बच्चों ये क्वेश्चन ना आपके बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन जो है आपके बोर्ड एग्जाम में जो है दो बार आया हुआ क्वेश्चन है ना, दो बार ये आपके बोर्ड एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है जी, ठीक है। तो आप आंक सकते हो कि ये देखिए कितना बेहतरीन प्रश्न है, ठीक है। आपके एग्जामिनेशन के लिए आप सोच भी नहीं सकते हो कि आपके लिए कितना एसेंशियल है, ओके ना। तो देखिए कुछ नहीं करना है, यदि आप एक्स वाई जेड को वेरिएबल समझते हो और गुना के नियमों को जानते हो तो ये क्वेश्चन बनाना कठिन नहीं है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बड़ा बेहतरीन प्रश्न है ये, क्वेश्चन नंबर दूसरा है ना। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर दूसरा कि हमें A square is equal to K minus two I हो तो के का वैल्यू निकालना है। ए और आई दिया हुआ है, ये टू इज टू टू कोटि का है और ये भी टू इज टू टू कोटि का जी, है ना। दोनों जो है बच्चों टू इज टू टू कोटि का है। अब देखिए हम फर्दर क्या करेंगे, फर्दर क्या करेंगे कि हमारा जो काम है पहले इधर है, हम ए स्क्वायर का वैल्यू मान निकालेंगे, ठीक है। तो ए स्क्वायर बोले तो ए इंटू ए, ठीक है, आ, यानी कि ये हो जाएगा तीन चार और ये हो जाएगा हमारा माइनस दो और माइनस दो, ए का वैल्यू यही ना है जी, है ना। और फिर हम क्या करेंगे, तीन चार माइनस दो और माइनस दो, इसे हम गुना करेंगे बच्चों, है ना। पहला पंक्ति और पहला स्तंभ, मालूम हो कि जब तक पहले आव्यूह का पंक्ति न खत्म हो जाए स्तंभ से गुना करते रहना है। तो तीन गुना तीन ये हो जाएगा नौ, है ना, और चार दूने आठ तो माइनस आठ, नौ में से आठ जाएगा तो एक, और हो जाएगा चार तिया बारह और ये माइनस आठ तो ये हो जाएगा चार। फिर इसका काम खत्म, फिर से पहला पंक्ति दूसरा स्तंभ, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस छः और माइनस चार तो ये हो जाएगा माइनस दस, है ना। माइनस छः और माइनस, ओ सॉरी, माइनस छः और प्लस हो जाएगा जी, है ना, माइनस छः और प्लस चार हो जाएगा, सॉरी, है ना, माइनस छः और प्लस चार हो जाएगा तो इसका वैल्यू माइनस दो आ जाएगा, ठीक है। फिर ये हो जाएगा माइनस आठ और प्लस चार, है ना, तो ये हो जाएगा माइनस चार। ये हमारा ए स्क्वायर का वैल्यू आया। अब यदि देखिए यहाँ पर के इंटू ए करेंगे बच्चों तो देखिए हमारा क्या है ना, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, के लिखेंगे, यहाँ पे क्या लिखेंगे के, और ए का मान रखेंगे तीन चार माइनस दो और माइनस दो, तो यहाँ पे सबों का वैल्यू होगा तीन के माइनस टू के और ये चार के और माइनस टू के, ओके ना। अब देखिए यहाँ पे टू आई, तो आई का मतलब होता है ये हमारा जो होगा two is to two order का होगा, इसको लिखेंगे टू जीरो जीरो और टू लिखेंगे जी, है ना। जो जो हमें जरूरत था, हमें जरूरत क्या था बच्चों, तो हमने ए स्क्वायर निकाला, के निकाला, माइनस टू आई निकाला, है ना। अब फर्दर हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को यहाँ पे लिखेंगे, है ना, इस इक्वेशन को यहाँ पे लिखेंगे क्या भाई, तो हमारा जो है A square is equal to K A और माइनस टू आई है ना। तो ए स्क्वायर का वैल्यू रखेंगे सर्वप्रथम, तो ए स्क्वायर का वैल्यू है हमारा एक चार माइनस दो और माइनस चार, और के का वैल्यू क्या है जी, तो ये है हमारा थ्री के, ये जो वैल्यू है हमारा, है ना, ये हमारा जो वैल्यू है ये हमारा है थ्री के और माइनस टू के और चार के और माइनस टू के, ओके ना, और माइनस टू आई की जो वैल्यू है जीरो दो जीरो और दो, है ना। तो देखिए यहाँ पे इसको फर्दर करेंगे तो एक माइनस दो चार माइनस चार, और यहाँ पर जो होगा ये थ्री के माइनस टू और माइनस टू के, और ये हो जाएगा फोर के, और ये हो जाएगा माइनस टू के और माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। अब आप लोग को मालूम है कि जब दो आव्यूह बराबर होते हैं तो उसके संगत अवयव पोजीशन के हिसाब से बराबर होते हैं, ठीक है। यानी कि ये जो होगा इसके बराबर हो जाएगा, किसी एक का वैल्यू रखते हैं थ्री के माइनस टू बराबर वन, बोले तो थ्री के बराबर थ्री, है ना, यानी कि के इज इक्वल टू वन, और यही हमारा मान होगा जी। कोई भी वैल्यू निकालिएगा यही मान होगा उसका, ठीक है। तो के का मान हमारा क्या आ गया, वन आ गया। यहाँ पे हमने ज्ञात किया कि यहाँ जो है हमारा जो के का मान निकालना था, यहाँ के बराबर जो आ गया बच्चों, ये हमारा क्या आ गया, वन आ गया, ओके ना। तो ये कितना अच्छा प्रश्न था ये, सिर्फ सिंपल गुणनफल के नियम को और योगफल के नियम को अपने हिसाब किताब से बनाएंगे तो ये हमारा क्वेश्चन जो है ना बखूबी बनेगा बच्चों। क्या बनेगा, बखूबी बनेगा, है ना। आगे बढ़े, एकदम बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है बच्चों, ओके ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों। और नेक्स्ट क्वेश्चन पर आने के पहले, है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आने के पहले एक बात आप लोग से बता दें कि, है ना, जो बच्चे 2023 में बोर्ड एग्जाम देना चाहते हैं 12th की, उनके लिए लाइव बैचेज जो है, लाइव बैच जो है आपका स्टार्ट हो चुका है बच्चों, आपके DREAM CLASSES लाइव पर, है ना, DREAM CLASSES, DREAM CLASSES LIVE पर, है ना, स्टार्ट हो चुका है। इसे प्ले स्टोर में जाकर, है ना, इसे प्ले स्टोर में जाकर, प्ले स्टोर में जाकर, है ना, आ, आप डाउनलोड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं जी। बहुत सारे बैचेज वहाँ पे है, 12th का है, इलेवेंथ का है, एनडीए है, पारामेडिकल है, सभी बैचेज में आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं बच्चों, ओके ना। चलिए आगे मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ कि हमारा अगला मिशन क्या है, ठीक है। तो ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा ही बेहतरीन प्रश्न है ये।
बड़ा ही बेहतरीन प्रश्न है। कहता है कि a बराबर sine alpha cos alpha minus cos alpha sine alpha है तो a transpose into A I, यानी कि देखिए इसमें किस किस बात की जरूरत है। तो सबसे पहले a का ट्रांसपोज a और आई है ना, तो इसे पहले नोट कर लेंगे अपने कॉपी में फटाफट कि हमारा जो है a is equal to क्या दिया हुआ है, साइन अल्फा और ये cos alpha minus cos alpha और ये साइन अल्फा है ना, ये हम इसमें टू इज टू टू कोटि का आव्यूह है और इसका ट्रांसपोज निकालेंगे तो पहला रो इस पहला पंक्ति इसका पहला स्तंभ बन जाएगा और दूसरा है ना, दूसरा इसका क्या बन जाएगा, तो दूसरा पंक्ति इसका दूसरा स्तंभ बन जाएगा। अब हम क्या करेंगे, आई का मान हम जानते हैं बच्चों कि वन जीरो जीरो और वन होता है, ठीक है, तो इसका एल एच एस है ना, इसका जो है एल एच एस का यूज करते हैं यहाँ पे, है ना, एल एच एस का यूज करते हैं। हमारा क्वेश्चन क्या कहता है कि ए का ट्रांसपोज इंटू ए का वैल्यू निकालना है जी, ठीक है, निकालिए। ये हो गया साइन अल्फा है ना, और ये माइनस कॉस अल्फा और ये हो गया कॉस अल्फा और ये साइन अल्फा, और यहाँ पे ए का जो वैल्यू है ये है साइन अल्फा और इंटू कॉस अल्फा और ये माइनस कॉस अल्फा और ये हमारा क्या है, साइन अल्फा है। अब हमको क्या करना है कि आव्यूह के गुणनफल के नियम को देखना है। तो आव्यूह के गुणनफल को नियम को देखेंगे, पहला पंक्ति और ये पहला स्तंभ, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर अल्फा है ना, और माइनस माइनस प्लस ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर अल्फा, और फिर दूसरा पंक्ति और पहला स्तंभ फिर से करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा कॉस अल्फा और इंटू साइन अल्फा और माइनस हो जाएगा साइन अल्फा और इंटू कॉस अल्फा। अब हमारा पहला स्तंभ का काम खत्म, फिर से पहला पंक्ति और ये दूसरा स्तंभ, तो ये हो जाएगा साइन अल्फा और into cos alpha minus cos alpha और इंटू साइन अल्फा, और यहाँ पे हो जाएगा दूसरा पंक्ति और हो जाएगा दूसरा स्तंभ कॉस स्क्वायर अल्फा और ये साइन स्क्वायर अल्फा है ना। तो यहाँ पर देखिए ये पद इससे कट जाएगा, ये पद इससे कट जाएगा, इसका वैल्यू एक हो जाएगा और इसका वैल्यू एक हो जाएगा जी, है ना। तो फर्दर यदि हम बात करें तो ये हो जाएगा वन जीरो और जीरो वन और जो कि आई के बराबर है जी, है ना, जो कि किसके बराबर है, आई के बराबर है। देखिए आई के बराबर है ना, इसका मतलब ये क्वेश्चन हमारा क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया, साबित हो गया जी, है ना, प्रूव्ड हो गया और ये क्या हो गया, साबित हो गया बच्चों, ओके ना। देखिए प्रत्येक क्वेश्चन अपने आप में मिसाल है, है ना, ये आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही वीवीआई प्रश्न है, ओके ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में मिले, ओके ना। क्वेश्चन समझ में आ रहा है ना, बहुत समझ में आएगा बच्चों। ये आव्यूह का मेन क्वेश्चन है, आव्यूह चैप्टर सिर्फ जब पढ़िएगा, अभी सारणी की बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ आव्यूह की बात कर रहे हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है बड़ा ही बेहतरीन है। कहता है एक्स वाई जेड के मानों को ज्ञात कीजिए यदि आव्यूह ए बराबर हमारा दिया हुआ है जो इस समीकरण को संतुष्ट कर रहा है। किस समीकरण को संतुष्ट कर रहा है जी? तो ये हमारा जो है ना ए ट्रांसपोज और ए इक्वल टू आई को संतुष्ट कर रहा है। That means हम इसके बारे में बात करेंगे, है ना। तो पहले ए इज इक्वल टू हमारा क्या दिया हुआ है, जीरो टू वाई जेड और फिर एक्स वाई माइनस जेड, फिर एक्स माइनस वाई और ये जेड दिया हुआ है। तो यहाँ पे झट से ए का ट्रांसपोज निकालने का zero two y z x y minus z और एक्स माइनस वाई और ये जेड, ठीक है। और यहाँ पे आई का मान लिख लेने का one zero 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 one zero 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 और ये वन, है ना। और इसके इसको है ना फॉलो करने का, है ना, इसके रूल को फॉलो करने का जी, है ना, इसके रूल को फॉलो करने का, देखिए इसके रूल को फॉलो करने से हमें क्या मिलेगा कि ए का ट्रांसपोज और ए इज इक्वल टू आई, है ना। तो सबसे पहले इसका वैल्यू रखते हैं, यह है जीरो, यह है टू वाई और ये जेड, और सॉरी ए का ट्रांसपोज को रखना था ना, सबसे पहले ए के ट्रांसपोज का वैल्यू रखना था, उल्टा रख दिया, कोई बात नहीं बच्चों, किसी को भी रख सकते थे, ठीक है। तो यहाँ है हमारा जीरो एक्स और ये हमारा एक्स, ये है two y y minus y z और ये है माइनस जेड और ये जेड, और इंटू जो होगा ये हमारा क्या होगा, ये हो जाएगा जीरो टू वाई और ये जेड, ये हो जाएगा एक्स वाई और माइनस जेड, ये हो जाएगा एक्स माइनस वाई और जेड इज इक्वल टू जो होगा one zero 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 one zero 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 और ये वन होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे यदि हम इसे मल्टीप्लाई करें, ठीक है, तो देखिए पहला पंक्ति और पहला स्तंभ, तो जीरो गुने जीरो तो जीरो, एक्स गुना एक्स एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। और फिर यदि इसको गुना करें टू पाई गुने जीरो जीरो और वाई गुने एक्स तो प्लस एक्स वाई और ये माइनस वाई ये हो जाएगा जीरो, और फिर जेड गुने zero zero minus x z और प्लस एक्स जेड ये भी हो जाएगा जीरो, ठीक है। और फिर पहला पंक्ति और दूसरे स्तंभ से गुना करें तो जीरो गुने टू वाई तो जीरो, एक्स गुने वाई तो एक्स वाई, और ये जो होगा हमारा जो है बिल्कुल एक्स, ये हो जाएगा हमारा जीरो, अच्छा जीरो गुने two y zero x y गुने तो यहाँ पर ये जीरो आ जाएगा, ठीक है, ओके ना। चलिए अब यहाँ टू वाई गुने टू वाई करेंगे तो ये हो जाएगा फोर वाई स्क्वायर, और वाई गुने वाई तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर, ये प्लस यानी कि यहाँ पर ये हो जाएगा कितना दो दो चार वाई स्क्वायर, चार एक पाँच वाई स्क्वायर, पाँच एक ये हो जाएगा छः वाई स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ फिर हो जाएगा जेड गुने वाई टू वाई जेड, ये हो जाएगा minus y z minus y z zero हो जाएगा। और फिर देखिए जीरो गुना जेड तो जीरो, एक्स गुने यानी फिर ये जीरो होगा, फिर ये जीरो होगा, और जेड गुना जेड जेड स्क्वायर, ये प्लस जेड ये हो जाएगा थ्री जेड स्क्वायर, और बराबर जो होगा one zero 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 one zero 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 और ये वन हो गया बच्चा, ठीक है। फर्दर देखिए यदि हम कैलकुलेशन करें यहाँ पे, फर्दर कैलकुलेशन करें बच्चों यहाँ पे, तो हमारा क्या हो जाएगा, है ना, कि देखिए टू एक्स स्क्वायर बराबर वन, ठीक है, सिक्स वाई स्क्वायर बराबर वन, और ये हमारा three z square equal to one, यानी एक्स का value plus minus one by root two, है ना, वाई का वैल्यू प्लस माइनस वन बटा रूट सिक्स, और जेड का वैल्यू जो आएगा प्लस माइनस वन बटा रूट थ्री आएगा, और यही हमारा एक्स वाई जेड का क्या हो जाएगा, वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी गुणनफल पर आधारित प्रश्न है, इसको बखूबी से आराम आराम से घर पे कैलकुलेशन करने का बाबू। लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल जो जो हमें दिया हुआ है बनाने का, उसको अपने कॉपी में जरूर नोट करेंगे जी। क्या करेंगे, जरूर नोट करेंगे, ओके ना। चलिए बच्चों यहाँ तक तो क्लियर हो गया, हो गया ना जी। चलिए हो गया ना क्लियर। बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, यही सब क्वेश्चन में फंसिएगा, बाकी आब्यूह में कुछ नहीं है जी। आब्यूह समझिए बिल्कुल सबसे ट्वेल्थ क्लास की कक्षा में सबसे इजी प्रश्न माना गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और देखिए इस क्वेश्चन का जरा, है ना, सॉल्यूशन किया जाए। देखिए क्या है हमारा यहाँ पर जो है दिया हुआ है, यहीं पे देखिए ध्यान दे दीजिए, है ना, क्या कि इसमें जो है एक पंक्ति तीन स्तंभ है, ठीक है, और इसमें तीन पंक्ति तीन स्तंभ है, इसमें तीन पंक्ति एक स्तंभ है जी, है ना। तो देखिए यहाँ पे जो है लास्टली यदि हम पहले यहाँ पे देखें एक दो एक, है ना, एक पंक्ति तीन स्तंभ और इंटू यहाँ पे जो है एक दो जीरो दो जीरो एक एक जीरो और दो, ये हमारा तीन पंक्ति तीन स्तंभ है, और इंटू ये जो है हमारा जीरो दो और एक, ये हमारा तीन पंक्ति एक स्तंभ, और ये हमारा शून्य आव्यूह है जी। ये जो है हमारा ये शून्य आव्यूह है ना, ये हमारा क्या है, शून्य आव्यूह है। कैसा आव्यूह है बच्चों, तो शून्य आव्यूह है, ठीक है। चलिए पहले ये दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं और हम देखिए क्या पाते हैं, है ना। पहला पंक्ति और पहला स्तंभ, तो एक गुना एक तो एक, दो गुना दो तो चार, चार एक पाँच और एक गुना एक तो ये हो जाएगा छः, है ना। ये हमारा क्या हो जाएगा, इसमें आएगा इसका पंक्ति की संख्या और इसके, है ना, इसके स्तंभ की संख्या आएगी, एक पंक्ति तीन स्तंभ, फिर पहला पंक्ति दूसरा स्तंभ, एक गुने दो तो दो, बाकी सब जीरो हो जाएगा, है ना। फिर क्या हो जाएगा, पहला पंक्ति तीसरा स्तंभ, एक गुने जीरो जीरो, दो एक कम दो, दो एक कम दो, ये चार हो जाएगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे तीन पंक्ति एक स्तंभ और इंटू, है ना, सॉरी यहाँ उल्टा हो गया जी, उल्टा हो गया बच्चों, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा गड़बड़ हो गई, हड़बड़ में गड़बड़ हो गई ना। देखिए हम सही कर रहे थे यहाँ पे क्या कि पहला पंक्ति और पहला स्तंभ, है ना, तो इसमें ना है पंक्ति हमारा एक ही रहता, यानी कि शुरू में हमारा छः आया था छः ही होता, और दूसरा में हमारा क्या है पहला पंक्ति और दूसरा स्तंभ, है ना, तो ये दो का दो ही आएगा, है ना, इस प्रकार से आता है ना, इस प्रकार से आता एक पंक्ति और ये हमारा तीन स्तंभ होता जी। एक सेकंड, हाँ एक पंक्ति और एक गुने ये हमारा जीरो और ये दो एक कम दो और दो दो ये चार होता। अब देखिए सही है, है ना, एक पंक्ति और तीन स्तंभ है जी, और इसमें जो है हमारा जीरो दो और एक्स, है ना, तो इसमें तीन पंक्ति एक स्तंभ है, तो समझ सकते हैं शून्य आव्यूह हमारा क्या होगा। फर्दर यदि कैलकुलेशन इसको करें तो इसमें एक पंक्ति और एक ही स्तंभ आएगा जी, है ना, ये क्या हो जाएगा छः गुने जीरो और प्लस ये हो जाएगा दो गुने दो, है ना, और प्लस चार गुने एक्स और ये बराबर ये शून्य आव्यूह जो होगा ना, ये एक पंक्ति और एक स्तंभ का होगा जी, है ना, तो यानी हो जाएगा चार प्लस चार एक्स और बराबर जीरो। इसका मतलब यहाँ पे चार एक्स बराबर माइनस चार और एक्स बराबर जो होगा माइनस चार माइनस एक, सॉरी है ना, रिदम में गड़बड़ा जाता है जी। यहाँ पर जो है एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा और यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट प्रश्न था जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इस तरह का प्रश्न आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है बच्चों। एकदम क्लास में एनर्जेटिक रहने का, एकदम जय जयकार कर दीजिएगा, यलगार कर दीजिएगा, गर्दा गर्दा उड़ा दीजिएगा, ठीक है। और समझ में आए तो बल्ले बल्ले करने का, ठीक है, ओके ना। तो ये बच्चों आपके लिए काफ़ी इसेंशियल प्रश्न है, इसको जरूर शेयर करेंगे। यदि अच्छा लगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, ओके ना। चलिए तो आज का क्लास बच्चों यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।